हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Standard 9th Maths 1 algebra का चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है Ratio and Proportion. हमने इसके दो प्रैक्टिस सेट 4.1 एंड 4.2 ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, जिसके लिंक्स आपको यहाँ पे आई के बाजू में मिल जाएंगे। उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको अलजेब्रा के सारे प्रैक्टिस सेट के हर एक क्वेश्चन के सोल्यूशन का वीडियो लाइन वाइज मिल जाएगा। आज हम करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट 4.3। ये थोड़ा ट्रिकी है, पहली बार आप लाइफ में ऐसी प्रॉपर्टी स्टडीज कर रहे हैं, इसलिए स्टार्ट में थोड़ा ऐसे लगेगा कि यार ये क्या कर रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा, लेकिन थोड़ा ध्यान देंगे तो समझ जाएगा और इसके क्वेश्चंस आपको इजी लगने लगेंगे। लेकिन पहले से बता रहा हूं, बहुत इजी नहीं है, ट्रिकी है, सॉल्व करेंगे तो इजी हो सकता है। शुरू करते हैं। तो आपने अगर 4.3 प्रैक्टिस सेट देखा होगा ना, तो ऑलरेडी आपको थोड़ा डर तो लग ही गया होगा, क्योंकि इसमें फ्रैक्शंस, वेरिएबल सब कुछ एक साथ दिखता है। लेकिन एक बार इसकी 5-6 प्रॉपर्टीज जो है वो समझ आ गई ना, तो हर एक क्वेश्चन में आपको पैटर्न समझ में आ जाएगा कि कैसे सॉल्व करना है। जैसे ये फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो एक ही पैटर्न का क्वेश्चन है, काफी इजीली हो सकता है वो। वैसे ही नीचे जाएंगे तो आपको अलग-अलग पैटर्न्स मिल जाएंगे। आज हम लोग इसके Lecture 1 में ये प्रैक्टिस सेट में जो प्रॉपर्टीज यूज होंगी चारों क्वेश्चन में वो सीखेंगे, all properties, okay, and then will solve the first question के चार प्रॉब्लम्स। बस फर्स्ट लेक्चर में यही करने वाले हैं, एकदम आराम से जाएंगे, हर एक क्वेश्चन समझेंगे, तो टेंशन मत लो, ध्यान दो, ये प्रैक्टिस सेट भी आपका एकदम इजी हो जाएगा। शुरू करते हैं प्रॉपर्टीज से। पहली प्रॉपर्टी का नाम है इन्वर्टेंडो। इन्वर्टेंडो मतलब इसमें देखो इन्वर्ट, इन्वर्ट का मतलब उल्टा। इसको उल्टा टेंडो बोलते तो कितना इजीली याद हो जाता, लेकिन इंग्लिश में उल्टा नहीं बोलते ना, इन्वर्ट बोलते हैं, इसलिए इन्वर्टेंडो याद रखो, उल्टा करना। अब इसको देखो, अगर आपको दिया है a upon b equal to c upon d, ये ए बी सी डी क्या है, ये वेरिएबल्स है। ए के जगह पे कोई भी नंबर हो सकता है, बी के जगह पे कोई भी नंबर हो सकता है, वैसे सी एंड डी के जगह पे कोई भी नंबर हो सकता है। अगर आपको ऐसा दिया है तो इसको उल्टा घुमा दो, ए अपॉन बी है ना, उसको कर दो बी अपॉन ए, एंड यहाँ पे सी अपॉन डी है उसको कर दो डी अपॉन सी। अगर ये यहाँ पे इक्वल है ना, तो उल्टा करने के बाद, दोनों उल्टा किया है, खाली एक उल्टा नहीं किया है, दोनों को उल्टा करने के बाद भी इक्वल रहेंगे। एक एग्जाम्पल लेके देखते हैं। तो अगर मैं आपको दूं five upon four equal to ten upon eight, ये मैंने आपको दिया हुआ है, ऐसा अज्यूम करो। तो इन्वर्टेंडो क्या बोलता है, देखो ए के जगह पे 5, बी के जगह पे 4, सी के जगह पे 10, डी के जगह पे 8। ठीक है, फॉर्मूला ये क्या है, एक जनरल वे में आपको दिया हुआ है कि इसके जगह पे कोई भी वैल्यू आ सकता है। तो ये सपोज मैंने दिया, तो then मतलब क्या, इसका उल्टा करूंगा तो भी इक्वल आना चाहिए। तो उल्टा करके देखो, उल्टा इसको करो, फाइव अपॉन फोर बन जाएगा four upon five and ten upon eight बन जाएगा एट अपॉन टेन। चेक करो ये इक्वल है क्या नहीं।
देखो इसको कट करो, two four jar eight, two five jar ten, क्या आया देखो फोर अपॉन फाइव, इधर भी फोर अपॉन फाइव, मतलब ये दोनों इक्वल है। तो फाइव अपॉन फोर को उल्टा किया four upon five, ten upon eight को उल्टा किया एट अपॉन टेन, तो भी उल्टा करने के बाद इक्वल होता है। इसको बोलते हैं उल्टा टेंडो, इन्वर्टेंडो, याद रखो अच्छे से। ओके, आया समझ में प्रॉपर्टी? चलो नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी का नाम है ऑल्टरनेंडो। ऑल्टरनेंडो में देखो सेम, ये वाला तो सेम है कि A upon B equal to C upon D अगर दिया है तो आप बोल सकते हैं ये ए को इधर ही रहने देने का, ये सी को इधर लेके आने का। देखो ये सी यहाँ था, यहाँ पे आ गया, और ये बी को इधर, ठीक है। बी और सी एक दूसरे की पोजीशन चेंज कर लेंगे, ए और डी वहीं के वहीं रहेंगे, तो भी ये इक्वल रहेगा। समझा क्या किया? A upon B equal to C upon D है, तो ये दोनों एक दूसरे की पोजीशन इंटरचेंज करेंगे, बी सी के जगह पे जाएगा, सी बी के जगह पे जाएगा, ए और डी वहीं के वहीं रहेंगे, तो भी दोनों इक्वल रहेंगे। सेम एग्जाम्पल जो इसके पहले वाले इसमें लिया था, इन्वर्टेंडो में लेके देखो, five upon four equal to ten upon eight है। अभी ये फाइव, इस पे अगर हम ऑल्टरनेंडो लगाएंगे तो क्या आएगा ऑल्टरनेंडो से, ये फाइव अपने जगह पे रहेगा इक्वल टू यहाँ पे ये एट अपने जगह पे रहेगा, इक्वल टू हटा दो, चेक करेंगे, और ये टेन यहाँ से यहाँ नीचे आ जाएगा, फोर यहाँ पे ऊपर चला जाएगा, तो इसका पोजीशन आ जाएगा यहाँ पे टेन और यहाँ पे आ जाएगा फोर। ठीक है, इंटरचेंज कर दिया, अदली बदली कर लिया। अब देखो दोनों इक्वल है क्या, कट करके देखो, five one jar five, five two jar ten, यहाँ पे four one jar four, four two jar eight, दोनों का value one upon two, one upon two है, तो इक्वल है ना। तो देखा पहले भी ये इक्वल थे, ठीक है, ये इक्वल है, समझ में आ रहा है। देखो फाइव अपॉन फोर है, यहाँ पे मैं टू फोर जार और टू फाइव जार करूंगा तो फाइव अपॉन फोर और फाइव अपॉन फोर तो इक्वल ही है ना, बट उसके ऊपर आपने ऑल्टरनेंडो लगाया ना तो भी वो इक्वल ही आएंगे। मतलब अगर आप ऐसे पोजीशन अदली बदली कर देंगे, पहले बी यहाँ था सी यहाँ था, तो आपने उल्टा कर दिया, अब सी यहाँ पे बी यहाँ पे, तो भी दोनों इक्वल रहेंगे। इसको बोलते हैं ऑल्टरनेंडो। आया समझ में? इन्वर्टेंडो में उल्टा कर देते थे, ऑल्टरनेंडो में ये और ये फर्स्ट और लास्ट सेम रहेंगे, जो बीच में दो वैल्यूज है ना बी और सी, देखो उनको इंटरचेंज कर दिया। ओके, अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी का नाम है कॉम्पोनेंडो। कॉम्पोनेंडो में क्या होता है, फिर से ऐसा ही डेटा दिया है, A upon B equal to C upon D, same to same दिया हुआ है। इसमें क्या मस्ती करेंगे, इसमें ये जो नीचे है ना उसको ऊपर ऐड कर देंगे प्लस बी, और यहाँ पे भी जो नीचे है सेम चीज उसको ऊपर ऐड कर देंगे प्लस डी। जो डिनोमिनेटर्स हैं वो सेम रहेंगे, डिनोमिनेटर्स चेंज नहीं होंगे। खाली ऊपर न्यूमरेटर में क्या होगा, न्यूमरेटर में हम डिनोमिनेटर ऐड कर देंगे, इसमें भी न्यूमरेटर में हम डिनोमिनेटर ऐड कर देंगे, तो भी दोनों इक्वल आएंगे। यहाँ पे चेक कर लो, अभी इस पे अगर मैं कॉम्पोनेंडो लगाऊंगा, ठीक है, कॉम्पोनेंडो लगाएंगे तो क्या होगा, पहले तो अपने को पता है कि डिनोमिनेटर सेम रहेगा, इधर फोर है तो फोर रहेगा, इधर एट है तो एट रहेगा। न्यूमरेटर में क्या होगा, ये फाइव तो आएगा ही, प्लस उसमें ये डिनोमिनेटर ऐड हो जाएगा। यहाँ पे क्या होगा, ये टेन तो रहेगा ही, प्लस उसमें ये डिनोमिनेटर ऐड हो जाएगा। क्या आ जाएगा, फाइव प्लस फोर हो जाएगा नाइन, और ये नीचे तो फोर आ जाएगा, और ये टेन प्लस एट हो जाएगा एटीन अपॉन एट। समझा ना? ये देखो फाइव प्लस फोर नाइन कर दिया, टेन प्लस एट एटीन कर दिया। अब देखो कंपेयर करके सेम आ रहा है क्या, two four jar eight, two nine jar eighteen, दोनों सेम टेबल में जाता है। Nine upon four, nine upon four, मतलब दोनों है इक्वल। आया ना इक्वल? इतना सब मस्ती किया प्लस वाला, पहले इक्वल थे, मस्ती करने के बाद भी इक्वल हुए। ये मस्ती को क्या बोलते हैं, जिसमें हम न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर ऐड कर देते हैं, कॉम्पोनेंडो। ओके, आया समझ में? अभी ऐसा ही सेम प्रॉपर्टी है डिविडेंडो। डिविडेंडो में क्या होता है, ये प्लस के जगह पे माइनस आ जाएगा। तो कैसे करेंगे देखो उसको। तो यहाँ पे डिविडेंडो में देखो same A upon B equal to C upon D ऐसा दिया है आपको। तो A minus denominator and C minus denominator, नीचे देखो denominator B D B D same है, लेकिन ऊपर माइनस बी और यहाँ पे माइनस डी, जैसे इधर प्लस था इधर माइनस कर लिया, इसको बोलते हैं डिविडेंडो। ठीक है, ए माइनस बी कहाँ से आया, A minus B, numerator minus denominator, C minus D मतलब न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर। सेम चीज दोनों तरफ कर रहे हैं। यही एग्जाम्पल देख लो, फाइव अपॉन फोर है ना, तो हम लोग क्या लिखेंगे, नीचे का फोर तो सेम आएगा, इधर नीचे एट भी सेम आएगा, लेकिन ऊपर आ जाएगा फाइव माइनस फोर, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे फाइव माइनस फोर और यहाँ पे लिखेंगे टेन माइनस एट, है ना। फाइव माइनस फोर क्या होता है, फाइव माइनस फोर होता है वन एंड टेन माइनस एट कितना होता है टू। ठीक है, इसके जगह पे टू लिख दिया, इसके जगह पे वन, नीचे फोर और एट सेम टू सेम। अब इधर तो कुछ कट नहीं हो रहा, लेकिन ये दोनों एक टेबल में जाते हैं टू में, तो कट करके देखो क्या आएगा, टू वन ज़ार टू, टू फोर ज़ार एट, ये भी वन अपॉन फोर, इधर भी वन अपॉन फोर था, मतलब ये दोनों क्या है इक्वल। देखा, ऐसा किया ना तो भी दोनों इक्वल रहते हैं, इसलिए इक्वल टू साइन है बीच में, कि ऐसा दिया है तो आप ये वाला मस्ती करके बिना टेंशन लिए बोल सकते हैं भाई ये लोग फिर भी इक्वल रहेंगे, बहुत अच्छे बच्चे हैं। आया समझ में? कॉम्पोनेंडो आ गया, डिविडेंडो आ गया। अभी एक और प्रॉपर्टी है, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो दोनों साथ में। दोनों साथ में क्या होता है कि न्यूमरेटर भी चेंज होता है, डिनोमिनेटर भी चेंज होता है। कैसे आएगा देखो, तो कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो में सेम देखो A upon B equal to C upon D दिया है, तो अपन क्या करते हैं, न्यूमरेटर में कॉम्पोनेंडो लगाते हैं। कॉम्पोनेंडो मतलब A plus B, numerator plus denominator, और डिनोमिनेटर में क्या लगाएंगे, डिविडेंडो। डिविडेंडो मतलब A minus B, numerator minus denominator. तो देखो ए प्लस बी और नीचे क्या आएगा, A minus B, it will be equal to C plus D and नीचे आएगा सी माइनस डी।
यहाँ पे A not equal to B and C not equal to D दिखने में डरावना लगता है, लेकिन आप सोचो अगर ए और बी इक्वल होंगे तो यहाँ पे इक्वल माइनस इक्वल जीरो आ जाएगा, और किसी भी चीज को जीरो से डिवाइड करना इम्पॉसिबल है, इन्फिनिटी आता है वहां पे और आप नहीं कर सकते। जैसे मैं आपको बोलूं कि मैंने आपको ये इतना बड़ा चॉकलेट दिया, इसको जीरो लोगों में डिवाइड करो, क्या करोगे? जादू से गायब कर दोगे क्या? नहीं कर सकते ना। अगर आपको मैं बोलूं ये चॉकलेट को एक बंदे में डिवाइड करो तो एक को पूरी मिल जाएगी, दो में करो तो हाफ टुकड़ा हो जाएगा, थ्री में करो तो तीन टुकड़े हो जाएंगे। बट अगर मैं बोलूं कि इसको जीरो में डिवाइड करो तो आप नहीं कर सकते। इसलिए यहाँ पे नीचे इक्वल माइनस इक्वल करोगे तो जीरो आ जाएगा, और अपॉन मतलब डिवाइड ना, तो आप ए प्लस बी को जीरो से कैसे डिवाइड करोगे? नहीं कर सकते। इसीलिए ए बी इक्वल नहीं हो सकते एंड सी डी भी इक्वल नहीं हो सकते। ओके, चलो वो साइड में। अब ये प्रॉपर्टी देखो, सेम एग्जांपल लेते हैं, ए अपॉन बी के जगह five upon four, C upon D के जगह पे टेन अपॉन एट। कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाते हैं। कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो क्या बोलता है? न्यूमरेटर में कॉम्पोनेंडो मतलब फाइव प्लस फोर और यहाँ पे आएगा टेन प्लस एट। डिनोमिनेटर में क्या लगाना है? डिनोमिनेटर में फाइव माइनस फोर और यहाँ पे आएगा टेन माइनस एट। तो यहाँ पे इक्वल मत डालो, चेक करते हैं इक्वल आता है कि नहीं। फाइव प्लस फोर क्या है ऊपर? नाइन, नीचे फाइव माइनस फोर आ जाएगा वन, और यहाँ पे टेन प्लस एट हो जाएगा एटीन, नीचे टेन माइनस एट हो जाएगा टू, है ना। सिर्फ कैलकुलेशन किया है देखो। अब कट करके देखो राइट साइड में दोनों एक टेबल में जाते हैं ना, टू में, टू वन जार टू नाइन जार, क्या आया देखो nine upon one, nine upon one, मतलब दोनों इक्वल है। मतलब इतनी खतरनाक वाली मस्ती की उस पर, प्लस माइनस सेम नंबर पे, फिर भी इक्वल ही रहे वो लोग। क्यों इक्वल रहे? बिकॉज ये प्रॉपर्टी है कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो। तो हमने पांच प्रॉपर्टी सीखी है। इन्वर्टेंडो मतलब उल्टा करने का, तो भी इक्वल रहते हैं। ऑल्टरनेंडो मतलब ये दोनों अपनी पोजीशन चेंज कर लेंगे तो भी इक्वल रहेंगे। कॉम्पोनेंडो मतलब ऊपर प्लस हो जाएगा न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों जगह, तो भी इक्वल रहेंगे। डिविडेंडो माइनस हो जाएगा, ठीक है। ये दोनों केस में डिनोमिनेटर देखो सेम है, B D B D B D B D, ठीक है। कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो में डिनोमिनेटर भी चेंज हो जाएगा, क्या हो जाएगा? ए और बी है तो यहाँ पे A plus B A minus B, C और डी है तो यहाँ पे C plus D C minus D. इसको बोलते हैं कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो। इसके साथ आप और बहुत सारी मस्ती कर सकते हो, ठीक है। जब प्रैक्टिस सेट शुरू करेंगे ना तो उसमें देखेंगे। करते हैं शुरू। तो यहाँ पे देखो फर्स्ट क्वेश्चन दिया है, if A upon B equal to seven upon three then find the values of the following ratios. चार क्वेश्चंस बेस्ड हैं सिर्फ इसी चीज पे, A upon B equal to seven upon three, ठीक है। तो ये यूज करके हम लोग ये सबका वैल्यू निकालेंगे। पहले ये यूज करके इसका वैल्यू निकालते हैं।
तो यहाँ देख लो, a upon b equal to seven upon three दिया है, आपको इसका वैल्यू फाइंड करना है। अच्छे से देखो, same term same term, plus minus, फिर से दूसरा सेम टर्म दूसरा सेम टर्म। अब भी मैंने आपको कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो की प्रॉपर्टी सिखाई थी, एक बार वापस देख लेते हैं। कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो की प्रॉपर्टी देख लो, a upon b equal to c upon d होगा तो देखो same term same term plus minus दूसरा सेम टर्म दूसरा सेम टर्म, वैसा ही है ना सेम, बस डिफरेंस ये है कि फाइव और थ्री आ रहा है, वो फाइव और थ्री हम जबरदस्ती लेके आएंगे, बाकी सेम लग रहा है, तो फाइव और थ्री कैसे लेके आएंगे देखो। अब यहाँ पे पहले मैं लिख दूंगा a upon b equal to seven upon three. मुझे ए के साथ कौन चाहिए, फाइव चाहिए, बी के साथ कौन चाहिए, थ्री चाहिए। तो मुझे ए के साथ अगर फाइव चाहिए तो कैसे करेंगे देखो, वापस सेम हम लोग यहाँ पे नीचे कॉपी कर लेते हैं। अब मुझे ए के साथ फाइव चाहिए तो मुझे फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ए को, और बी के साथ क्या चाहिए, थ्री, तो बी को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, थ्री से। तो ऐसे मल्टीप्लाई किया, लेकिन अगर मैंने इस तरफ किया तो ये बुरा मान जाएगा ना, ये बोलेगा मैंने क्या बिगाड़ा है भाई, मुझे भी करो मल्टीप्लाई। तो हम लोग जिससे यहाँ पे मल्टीप्लाई किया सेम नंबर से यहाँ पे भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो क्या आ जाएगा, फाइव इंटू ए हो जाएगा five a upon three into b हो जाएगा three b equal to five into seven हो जाएगा thirty five upon three into three हो जाएगा नाइन। आया समझ में? अब इस पे हम लगाएंगे कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो। कैसे आएगा देखो, तो यहाँ पे फिर से देखो कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो क्या था, a upon b equal to c upon d. देखो ए अपॉन बी, ए के साथ कुछ भी हो सकता है, ऐसा capital A capital B assume कर लो, ठीक है, capital A upon capital B is equal to capital C upon capital D, ऐसा ही है। तो उसके बारे में मैं ऐसा लिख सकता हूँ ना, A plus B upon A minus B, A plus B मतलब क्या आ जाएगा, ए प्लस बी अपॉन नीचे क्या आएगा, ए माइनस बी। ए मतलब जो भी पूरा न्यूमरेटर में, ये ए देख के कंफ्यूज मत हो, ठीक है, ये पूरा न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर, और नीचे क्या आएगा, न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर। ये इक्वल होगा किसको, यहां पे भी न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर अपॉन नीचे क्या आएगा, न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर। ये क्या किया हमने, ये वाला प्रॉपर्टी लगाया कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो। तो राइट साइड में लिख देने का बाय कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो, ठीक है। नेक्स्ट इसका वैल्यू निकालो। देखो हमको यही चाहिए था, यही क्वेश्चन में पूछा था, तो राइट साइड में हम लोग इसका वैल्यू निकाल लेंगे। थर्टी फाइव प्लस नाइन कितना होता है, थर्टी फाइव प्लस नाइन आ जाएगा forty four, and thirty five minus nine कितना होगा, ट्वेंटी सिक्स। तो लिख दो उसको, ऐसे आ जाएगा thirty five plus nine forty four, thirty five minus nine twenty six. अब ये दोनों देखो इवन नंबर्स है, इसमें फोर है इसमें सिक्स है, तो दोनों टू में कट हो सकते हैं ना, सेम टेबल में जाते हैं तो कट करना पड़ेगा ना। क्या आ जाएगा इधर, टू वन ज़ार टू, टू थ्री ज़ार सिक्स, और यहाँ आ जाएगा टू टू ज़ार फोर, टू टू ज़ार फोर। थर्टीन तो प्राइम नंबर है, तो ट्वेंटी टू तो उसमें जा नहीं रहा, मतलब इससे आगे कट होगा नहीं। तो आंसर क्या आ जाएगा, five A plus three B upon five A minus three B is equal to twenty two upon thirteen. वो अपना इसका फाइनल वैल्यू है, तो वो लिख देंगे। क्या लगाया हमने, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो। एक बार पूरा सोल्यूशन देखो अच्छे से, ये देख के समझ में आना चाहिए। देखो ऊपर न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर हो सकता है, नीचे न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर हो सकता है, सेम है ना। देखो न्यूमरेटर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर, ऐसा सिर्फ यहीं पे होता है। ये पांच प्रॉपर्टीज हर बार देखेंगे ना तो समझ में आ जाएगा। पहले चार पांच क्वेश्चन में देखना पड़ेगा, उसके बाद देखना भी नहीं पड़ेगा, ऐसे ही समझ जाएगा। ओके, ये रीजन यहाँ पे लिखने का, multiplying both sides by five upon three, जो भी क्या एक्सप्लेन करना पड़ता है ना टीचर को। और यहाँ पे देखो ऐसा था, उसको आपने ऐसा किया, कैसे किया, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो से। तो यही क्वेश्चन पूछा था, इसका वैल्यू हमने निकाल लिया ट्वेंटी टू अपॉन थर्टीन। ये मत लिखना वहां पे, ये सिर्फ देखने के लिए, रेफरेंस के लिए। चलो इतना सा कॉपी कर लो नोटबुक में फटाफट, टेंशन मत लो, पहला क्वेश्चन है, बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है ये। नेक्स्ट करते हैं। अब यहाँ पे फोर्थ में देख लो, सेकंड और थर्ड में थोड़ा अलग स्टेप्स है, इसलिए पहले फोर्थ करा रहा हूँ। फोर्थ में seven A plus nine B, seven A minus nine B, देख लो यहाँ पे numerator plus denominator, same numerator minus denominator. ऐसे होता ना कि यहाँ पे सेवन ए और यहाँ पे फाइव ए, तो आप बोल नहीं सकते कि न्यूमरेटर और ये न्यूमरेटर दोनों अलग अलग है ना, लेकिन दोनों सेम है, ठीक है। यहाँ पे भी दोनों सेम है, सिर्फ यहाँ पे प्लस यहाँ पे माइनस, तो दिख रहा है कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो होगा। जैसे इसके पहले वाले क्वेश्चन में किया ना फर्स्ट में, सेम वैसे ही करेंगे। इनफैक्ट मैं पूरा सेम टू सेम यहाँ पे कॉपी करूंगा और वैल्यूज चेंज करूंगा, देखो कैसा आता है। तो चलो इसमें इरेज कर करके करेंगे। यहाँ पे A upon B equal to seven upon three इधर भी दिया हुआ है सेम टू सेम। ए के साथ सेवन चाहिए, बी के साथ नाइन चाहिए, तो ए को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन से, तो यहाँ पे आ जाएगा सेवन। और बी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, बी को मल्टीप्लाई करेंगे नाइन से, तो यहाँ पे आ जाएगा नाइन। अगर यहाँ पे सेवन अपॉन नाइन डाला तो इधर भी सेवन अपॉन नाइन आना चाहिए, तो उसको कर दिया सेवन अपॉन नाइन। और इधर क्या लिख देंगे, multiplying both sides by seven upon nine. Okay, ये आ गया। अब देखो यहाँ पे चेंज हो जाएगा ना सब कुछ, ये अलग हो जाएगा, सेवन इंटू ए आ जाएगा सेवन ए, नाइन इंटू बी आ जाएगा नाइन बी, यहाँ पे सेवन इंटू सेवन आ जाएगा फोर्टी नाइन, नाइन इंटू थ्री आ जाएगा ट्वेंटी सेवन। अब वापस इस पे कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाएंगे तो क्या आएगा, numerator plus denominator and numerator minus denominator, यही आएगा ना। तो यहाँ पे ये seven a plus nine b upon seven a minus nine b आना चाहिए। तो कैसे दिखेगा देखो, ऐसे आ जाएगा seven a plus nine b upon seven a minus nine b. क्या किया, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, तो n plus d n minus d. अगर इधर ऐसा किया तो इधर भी ऐसे करो, n plus d n minus d, ठीक है, तो इक्वल रहेंगे। ये क्या प्रॉपर्टी है, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो। ओके, अब 49 प्लस 27 क्या आता है वो देखो, एंड 49 माइनस 27 क्या आता है, रफ में निकालो फटाफट से। तो यहाँ पे 49 प्लस 27 करके बताया 76 आ रहा है, एंड 49 माइनस 27 का वैल्यू आ रहा है 22। दोनों इवन नंबर्स है देखो, लास्ट में 6 और लास्ट में 2, तो 2 में तो कट होगा ना, कट करने आपको आता है ना, कुछ नहीं तो दोनों का एचसीएफ निकाल के भी कट कर सकते हो, जैसे हमने Practice Set 4.1 में किया था, बट I think अभी आपको कट करना आना चाहिए। तो इसको 2 में कट करो, टू वन ज़ार टू वन ज़ार, और यहाँ पे हो जाएगा टू थ्री ज़ार सिक्स, वन बचेगा सिक्सटीन हो जाएगा, टू एट ज़ार सिक्सटीन, तो आएगा थर्टी एट अपॉन इलेवन। अभी इलेवन तो प्राइम नंबर है, इलेवन के टेबल में थर्टी एट जाता है क्या? नहीं जाता, तो ये अपना फाइनल आंसर हो गया। यहाँ पे लिख दिया थर्टी एट अपॉन इलेवन। समझा? सेम फर्स्ट क्वेश्चन जैसा था, सिर्फ यहाँ पे सेवन अपॉन नाइन से मल्टीप्लाई किया था, इसलिए सब कुछ उसके हिसाब से हुआ। सेवन अपॉन नाइन से क्यों किया? क्योंकि ए के साथ सेवन चाहिए और बी के साथ नाइन चाहिए। फिर अपना कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगा दिया और सॉल्व कर दिया। समझा? देख लो एक बार पूरा सोल्यूशन। ये मैं खुद से भी देता आपको तो आ जाता, लेकिन अभी नया नया कुछ सीख रहे हो ना, इसलिए पूरा सॉल्व करा दिया। ये सिर्फ आपके रेफरेंस के लिए रखा है, यही प्रॉपर्टी यूज किया है। अब आपको कहीं पे भी कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो एकदम आराम से दिख जाएगा। कैसे दिखता है? ऊपर प्लस नीचे minus, same numerator plus denominator, numerator minus denominator, तो कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगेगा। ओके, तो यहाँ पे हमने फर्स्ट क्वेश्चन कर लिया और फोर्थ कर लिया। अब हम लोग देखते हैं सेकंड वाला एंड थर्ड वाला। ओके, चलो सेकंड देखते हैं। अब स्टेप वाइज जाना है, ठीक है। A upon B equal to seven upon three तो आपको क्वेश्चन में ही दिया हुआ है। ये क्या बोल रहा है, two a square plus three b square upon two a square minus three b square. Numerator numerator denominator denominator, ऊपर प्लस नीचे माइनस, ऐसा दिख रहा है, मतलब कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो तो लगने ही वाला है। लेकिन मिस्टेक क्या करेंगे आप, पहला और चौथा क्वेश्चन में स्क्वायर नहीं था, आप क्या करेंगे, अरे ए के साथ टू बी के साथ थ्री, तो टू बाई थ्री से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देंगे, तो गलत हो जाएगा, क्योंकि आपको ए स्क्वायर चाहिए, ठीक है। अगर मैं पहले टू बाई थ्री लिखूंगा और फिर इसको स्क्वायर करूंगा ए स्क्वायर लाने के लिए, तो क्या होगा, ए स्क्वायर के साथ टू स्क्वायर फोर आ जाएगा, लेकिन मुझे ए स्क्वायर के साथ टू ही चाहिए, इसलिए पहले इसको स्क्वायर कर देंगे दोनों साइड को, फिर आगे इसको मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि ए स्क्वायर और बी स्क्वायर चाहिए ना। तो दोनों साइड को हम लोग क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे। तो मुझे मिलेगा A square upon B square equal to seven square upon three square. क्या किया हमने, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, दोनों साइड कर सकते हो ना सेम ऑपरेशन। तो क्या मिल जाएगा, A square upon B square is equal to seven square कितना होगा, सेवन सेवन ज़ार forty nine upon three square nine. अब इसको मत देखो, सिर्फ इसको देखो। अब देखो ए स्क्वायर के साथ है टू एंड बी स्क्वायर के साथ है थ्री, तो मुझे क्या चाहिए, मुझे ऊपर टू चाहिए, नीचे थ्री चाहिए, तो मैं दोनों तरफ टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई कर दूंगा, ऐसा चाहिए ना। तो multiply both sides by two upon three. देख लो यहाँ पे दोनों साइड ये था, दोनों side two upon three two upon three से मल्टीप्लाई किया, बाकी सब कुछ सेम रखा है, तो लिख दिया multiplying both sides by two upon three. अब यहाँ पे टू इंटू ए स्क्वायर क्या आ जाएगा, टू इंटू ए स्क्वायर आ जाएगा टू ए स्क्वायर अपॉन नीचे क्या आ जाएगा, थ्री इंटू बी स्क्वायर आ जाएगा थ्री बी स्क्वायर। ओके, यहाँ पे कुछ कट हो रहा है क्या, देखो थ्री के टेबल में फोर्टी नाइन जाता नहीं है, ऊपर नीचे कुछ कट नहीं होगा, टू और नाइन भी एक दूसरे में कट नहीं होंगे because odd even है, तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। टू इंटू फोर्टी नाइन आ जाएगा ninety eight upon three into nine आ जाएगा ट्वेंटी सेवन। मल्टीप्लाई हो रहा है ना, तो डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से, न्यूमरेटर न्यूमरेटर से। अब देखो आपको क्या चाहिए, plus minus, numerator denominator, numerator plus denominator, numerator minus denominator. तो कंपोनेंट और डिविडेंडो लगाएंगे इसके ऊपर, तो आपको जो क्वेश्चन है वही मिल जाएगा यहाँ पे लेफ्ट साइड में, है ना। तो इस पे लगा दो कंपोनेंडो डिविडेंडो, तो क्या मिलेगा आपको, मिलेगा therefore two A square plus three B square और नीचे आ जाएगा two A square three B square same, लेकिन बीच में माइनस साइन। यहाँ पे नाइन्टी एट ट्वेंटी सेवन, फिर नीचे भी नाइन्टी एट ट्वेंटी सेवन, ऊपर प्लस नीचे माइनस। ओके, क्या लगाया ये, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो, तो राइट साइड में लिख दो, तो यहाँ पे लिख दिया। समझ में आया कैसे? अब 98 प्लस 27, 98 माइनस 27 रफ में यहाँ पे कर लो, कितना आता है देखो, 98 प्लस 27 आ जाएगा 8 प्लस 7 15, 1, 9 2 11 प्लस 1 12, और 98 माइनस 27 क्या आएगा, 8 माइनस 7 1, 9 माइनस 2 7। तो आपको मिलेगा इसके जगह पे ऊपर आएगा 125 और नीचे आएगा 71। लेफ्ट हैंड साइड में तो कोई बदलाव नहीं, तो सेम टू सेम नीचे कॉपी होगा। ओके, तो ये सेम ऊपर जो था नीचे कॉपी कर लिया। अब 71 तो प्राइम नंबर है, तो उसके टेबल में 125 तो आएगा नहीं, 70 का डबल करेंगे तो 140 के ऊपर जाता है, तो ये दोनों एक टेबल में कटे नहीं होते हैं, तो हम लोग इस पे बॉक्स बना देंगे और बोलेंगे भाई तू ही है फाइनल आंसर। ओके, आया समझ में?
अब प्रॉपर्टी देखने की जरूरत नहीं है ना, कंपोनेंडो डिविडेंडो पे दो क्वेश्चंस कर लिए, तीसरा क्वेश्चन है इसमें देखो स्क्वायर वाला किया था, लेकिन उससे भी हमको कोई फर्क नहीं पड़ा। डन। चलो फटाफट से नोटबुक में कॉपी करो, ये रफ वर्क में करना, ये वाला कैलकुलेशन आपको समझे इसलिए मैंने करके बताया, यहाँ पे इरेज कर देता हूँ उसको। चलो नेक्स्ट करते हैं। थर्ड में क्या दिया है, A cube minus B cube upon B cube, ऊपर माइनस है देखो दो टर्म्स वाला, कहाँ पे दिखता है ऐसा, देखो यहाँ पे दिख रहा है ऊपर माइनस वाला डिविडेंडो। तो हम लोगों को जबरदस्ती इस पे डिविडेंडो लगाना है और ऐसा टर्म लाना है। हम लोगों को क्वेश्चन में दिया क्या है, ए और बी दिया है। पहले तो ए और बी को जबरदस्ती ए क्यूब और बी क्यूब बनाना पड़ेगा। कैसे बनाएंगे, दोनों साइड को क्यूब कर देंगे, बेस्ट मेथड है ना वो। तो इधर भी क्यूब और यहाँ पे भी क्यूब, और इधर आ जाएगा सेवन का क्यूब अपॉन नीचे आ जाएगा थ्री क्यूब। रीजन क्या लिखेंगे, क्यूबिंग बोथ साइड्स। चाहिए ना अपने को ए क्यूब और बी क्यूब चाहिए, ए क्यूब और बी क्यूब लेके आ गए हम। अब सेवन क्यूब मतलब क्या, सेवन क्यूब मतलब seven into seven into seven, seven into seven forty nine होता है। फोर्टी नाइन इंटू सेवन आप रफक में कर लो कहीं पे, फोर्टी नाइन इंटू सेवन आपको आ जाएगा nine seven ज़ार sixty three, six seven four ज़ार twenty eight plus six thirty four, तो आ जाएगा three hundred and forty three upon three cube तो ओरली कर सकते हो, three into three into three, three into three into three क्या आ जाएगा, थ्री थ्री ज़ार नाइन, नाइन थ्री ज़ार ट्वेंटी सेवन, तो आपको यहाँ पे मिल गया ट्वेंटी सेवन। ठीक है, दोनों तरफ आपने क्यूब कर दिया, राइट साइड में यह आ गया, अब लेफ्ट साइड में तो A cube upon B cube ही रहेगा। Okay, A cube upon B cube, seven cube upon three cube, ये तो सेम टू सेम, इसका वैल्यू निकाल लिया मैंने यहाँ पे, कैलकुलेशन भी किया था, अभी रेज कर दिया। अब आपको चाहिए ऊपर माइनस दोनों जगह, तो क्या लगाना पड़ेगा, डिविडेंडो। तो जब डिविडेंडो लगाओगे तो क्या मिलेगा, डिविडेंडो लगाएंगे तो मिलेगा ऊपर A cube minus B cube हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा three hundred and forty three minus twenty seven, denominator same रहेगा, इधर बी क्यूब और यहाँ पे नीचे ट्वेंटी सेवन था तो वो भी ट्वेंटी सेवन रहेगा। यहाँ पे देख लो A upon B equal to C upon D था, तो A minus B upon denominator same B is equal to C minus D upon denominator D. देखो यहाँ पे न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर, नीचे डिनोमिनेटर जो है वो सेम, न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर, नीचे जो डिनोमिनेटर है वो सेम। इसको क्या बोलते हैं, डिविडेंडो। तो लेफ्ट साइड में रीजन लिख दो, बाय डिविडेंडो। डिविडेंडो में कोई डिवीजन नहीं है, कंफ्यूजन करके ऐसे कर मत देना वहां पे। अब 343 माइनस ट्वेंटी सेवन कैलकुलेट करो जल्दी से, क्या आ जाएगा यहाँ पे, 343 माइनस ट्वेंटी सेवन आ जाएगा 13 माइनस सेवन सिक्स, थ्री माइनस टू वन, और ये हो जाएगा थ्री। ठीक है, नीचे आ जाएगा ट्वेंटी सेवन। अभी हटा दूं, प्रॉपर्टी समझ में आ गया ना, ये कट होता है कि नहीं वो देख लेंगे, पहले ये हटा दूं।
अब ये दोनों कट होता है कि नहीं चेक करने के लिए थोड़ा एफर्ट लगेगा। ऊपर 316 को फैक्टराइज कर दो चाहिए तो, ठीक है, या फिर आप देखोगे ना तो 316 को 2 में कट करके चेक कर सकते हो। देखो टू वन ज़ार टू, फिर आ जाएगा वन, टू फाइव ज़ार टेन, वन आएगा एट, फिर वापस 2 में कट करो, टू सेवन ज़ार फोर्टीन, वन, टू नाइन ज़ार एटीन, सेवेंटी नाइन प्राइम नंबर, ठीक है। अब 27 को कट करेंगे ना तो ये सेम नंबर्स कहीं पे आते ही नहीं है, प्राइम नंबर्स आते ही नहीं। अगर ऐसे नहीं समझ में आता है तो आप क्या करो, 316 को फैक्टराइज कर दो। 316 को फैक्टराइज करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, मिलेगा टू वन ज़ार टू, फिर टू फाइव ज़ार टेन, टू एट ज़ार सिक्सटीन, फिर यहाँ पे आ जाएगा टू सेवन ज़ार फोर्टीन, टू नाइन ज़ार एटीन, यहीं पे खत्म हो जाएगा because seventy nine prime number है। 27 को फैक्टराइज करो, वो तो आपको ऑलरेडी आता है लेकिन फिर भी करके बता रहा हूँ। थ्री नाइन ज़ार ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री वन ज़ार थ्री। तो जब आप इसका फैक्टर लिखोगे यहाँ पे two into two into seventy nine और इसका लिखोगे three into three into three, तो कुछ कॉमन है ही नहीं ना, कट होगा ही नहीं। इसका मतलब ये दोनों कट हो ही नहीं सकते, दोनों एक टेबल में जाते ही नहीं है, तो यहीं पे खत्म हो जाएगा, यही इसका फाइनल आंसर होगा। ओके, ये करके बताने की ज़रूरत नहीं है, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपके समझने के लिए। तो यही क्वेश्चन पूछा था हमने, वही आंसर निकाल दिया। याद रखना है जब भी कोई स्क्वायर क्यूब कुछ भी होगा तो फर्स्ट स्टेप हमेशा स्क्वायर क्यूब करने का, जैसे सेकंड क्वेश्चन में किया था वैसे ही देखो थर्ड क्वेश्चन में अगर खाली ए खाली बी रहेगा तो डायरेक्टली हम लोग क्या करते थे, मल्टीप्लाई। यहाँ पे मल्टीप्लाई क्यों नहीं किया, क्योंकि देखो ए क्यूब के साथ भी वन है, बी क्यूब के साथ भी वन है, उनके साथ वन तो ऑलरेडी था ही ना। इसके पहले वाले क्वेश्चन में कैसा था, ए स्क्वायर के साथ टू था इसलिए हमको टू से मल्टीप्लाई करना पड़ा ऊपर, बी स्क्वायर के साथ थ्री था इसलिए नीचे थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ा। अगर यहाँ पे भी कुछ नहीं होता, सिर्फ A square plus B square होता तो हम नहीं मल्टीप्लाई करते क्योंकि वन है ना, वो तो ऑलरेडी है। आया समझ में? पर कभी भी स्क्वायर क्यूब दिया होगा तो फर्स्ट स्टेप हमेशा स्क्वायरिंग क्यूबिंग वो होना चाहिए, समझा? तो ये थर्ड भी हमने कर लिया, कर लो जल्दी से कॉपी इसका सोल्यूशन। आया समझ में? तो हम लोगों ने ये सेकंड भी कर लिया और ये थर्ड भी कर लिया, ठीक है। इसका एक और मेथड है जिसको बोलते हैं के मेथड, लेकिन ये के मेथड है ना हर जगह यूज नहीं कर सकते। जहां पे भी आपको ए और बी, और देखो हर जगह ए बी है ना, इसका रिश्ता पहले से क्वेश्चन में दिया हो ना तो आप ये के मेथड यूज कर सकते हैं। सेकंड में नहीं कर सकते बिकॉज सेकंड में देखो रिश्ता किसका किसका दिया है, ए स्क्वायर बी स्क्वायर का। थर्ड में देखो थ्री ए सेवन बी का रिलेशन दिया हुआ है, खाली ए और बी का नहीं दिया हुआ, ठीक है। और फोर्थ में तो ऑब्वियसली कुछ भी पूछा है तो वो तो होगा ही नहीं। सिर्फ ए अपॉन बी दिया होगा, ए और बी का रिश्ता जो भी वेरिएबल दिया है उसका खाली, मतलब इस पे ऊपर कुछ होना नहीं चाहिए, इस पे कोई टैटू वगैरह नहीं होना चाहिए। देखो यहाँ पे तो इस पे क्या क्या दे दिया है, ये खाली होगा, अकेला होगा तो आप ये के मेथड यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं के मेथड से आपको एक दो क्वेश्चन सिखाता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि ये मेथड भी काफ़ी सिंपल है। फिर आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म कर देंगे, ठीक है। सेकंड थर्ड फोर्थ में के मेथड नहीं लगेगा, सिर्फ फर्स्ट में लगेगा। कैसे लगेगा देखो, तो यहाँ पे फर्स्ट वाला क्वेश्चन मैं मेथड टू से करा रहा हूँ आपको। नीचे देखो आंसर मैंने रखा है क्योंकि आंसर सेम आने वाला है, ओके। और कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो की करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी यहाँ पे। क्या करने का इसमें देखो, पहले यहाँ पे दिया है A upon B equal to seven upon three. पहले इस पे लगा देने का ऑल्टरनेंडो। ऑल्टरनेंडो क्या होता है? ऑल्टरनेंडो मतलब ये बी और सेवन एक दूसरे की जगह चेंज कर लेंगे तो क्या मिलेगा, मैं बोल सकता हूं देयरफॉर ए अपनी जगह इक्वल टू ये थ्री नीचे वाला अपनी जगह, ये जो सेवन है यहाँ से यहाँ पे आ जाएगा तो ये बन जाएगा ए अपॉन सेवन, और ये बी यहाँ पे चला जाएगा तो मुझे मिलेगा बी अपॉन थ्री, ओके। अभी इसका वैल्यू क्या लेने का, बोलने का कि let this be equal to K, ये लेट है, आपने अज्यूम किया। अब अगर ये इक्वल टू के है तो आप A upon seven equal to K दिमाग में रखो, ये ऐसे लिख सकता हूं A upon seven equal to K, therefore A का वैल्यू क्या आएगा, ये सेवन यहाँ पे जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा ना, तो मुझे मिलेगा सेवन के। एंड सेम मैं बोल सकता हूँ बी अपॉन थ्री बी के है, देखो यहाँ पे इक्वल है ना, तो इसको बोल सकता हूँ therefore B is equal to three K, देखो यहाँ पे थ्री इधर जाएगा तो मुझे ए का वैल्यू मिल गया, बी का वैल्यू मिल गया। ये रफ में करा रहा हूं मैं आपको। तो ये जो पूछा है ना इन्होंने, इसका वैल्यू निकालने बोला है, देखो find the values of the following ratios. तो इसमें ए के जगह पे मैं सब्स्टिट्यूट करूंगा सेवन के, बी के जगह पे सब्स्टिट्यूट करूंगा थ्री के, तो क्या मिलेगा यहाँ पे देख लो, इसका वैल्यू पूछा था five plus three B five minus three B, question में ही दिया है। तो वहां पे आप क्या करोगे, ए के जगह पे आप डाल दोगे सेवन के एंड ये जो बी है उसके जगह पे आप डाल दोगे थ्री के। बाकी देखो थ्री इंटू बी तो थ्री इंटू थ्री के, थ्री इंटू बी तो थ्री इंटू थ्री के। फाइव इंटू सेवन कितना आ जाएगा, फाइव इंटू सेवन आपको मिल जाएगा thirty five K plus three into three K, thirty three मत लिख देना, थ्री इंटू थ्री आएगा नाइन के। नीचे वापस five into seven thirty five और साथ में के, थ्री इंटू थ्री आ जाएगा नाइन के। थर्टी फाइव प्लस नाइन कितना होता है, देखो दोनों के पास के है तो आंसर में भी के आएगा ही। और थर्टी फाइव प्लस नाइन कितना हो जाएगा, थर्टी फाइव प्लस नाइन हो जाएगा forty four. And thirty five minus nine कितना हो जाएगा, थर्टी फाइव माइनस नाइन हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, लेकिन साथ में के है तो ऊपर नीचे के है, के के टेबल में कट होगा ना, के वन जार के वन जार, और ये फोर्टी फोर और ट्वेंटी सिक्स दोनों टू के टेबल में जाता है, टू वन जार टू थ्री जार, और ये हो जाएगा टू टू जार टू टू जार। क्या बचा, twenty two into one which is twenty two and thirteen into one which is thirteen, तो आ गया ट्वेंटी टू अपॉन थर्टीन। दिख रहा है कितना कम मेहनत है।
ना कॉम्पोनेंडो लगाया ना डिविडेंडो लगाया, कुछ नहीं, सीधा इस पे यहाँ पे ऑल्टरनेंडो लगाया और ऑल्टरनेंडो में के ले लिया और के यूज करके पूरा सॉल्व कर लिया। कर सकते हैं, इसके भी फुल मार्क्स मिलेंगे, टीचर इसके मार्क्स नहीं काटेगी। मेथड समझ में आया? फर्स्ट मेथड और सेकंड मेथड में डिफरेंस समझा? ये देखो, ये अपना मेथड वन भले छोटा दिख रहा है लेकिन इसमें यहाँ पे मल्टीप्लाई बोथ साइड्स करना पड़ता है, फिर कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाना पड़ता है, है ना। इसमें यहाँ पे ऑल्टरनेंडो लगाया, फिर सिर्फ वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया और काम हो गया। तो ये भी मेथड नोटबुक में कॉपी करना है अभी के अभी। चलो कर लो फटाफट से, ये बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने ये यूज़ ही नहीं किया है ना, तो आंसर दोनों मेथड से सेम आएगा। कर लिया कॉपी? सेम मेथड से आप जो इसका फोर्थ क्वेश्चन है ना वो खुद से ट्राई करेंगे, सेम आंसर आना चाहिए। फोर्थ कौन सा याद है ना? यहाँ पे बाय ऑल्टरनेंडो लिखना मत भूलना। ये आपने सेवन यहाँ पे लाया और बी यहाँ पे भेजा ना ऐसे, इसको ऑल्टरनेंडो बोलते हैं। और ये इक्वल टू के तो लेट आपने बाजू में लिख दिया है तो टेंशन नहीं। ये लेट आपको आगे लिखना है, यहाँ पे let A upon seven equal to B upon three equal to K तो भी चलेगा, यहाँ पे ब्रैकेट में लिखना है तो भी चलेगा, जिसमें आप कंफर्टेबल हो, ठीक है। तो ये जो मैंने यहाँ पे यूज़ किया ना, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा उसमें भी ये यहाँ पे यूज़ करूंगा, ठीक है। फोर्थ वाला क्वेश्चन जो है आपको खुद से करना है, फर्स्ट वाले जैसा ही है वो आप खुद से करेंगे, सेकंड वाला मैं करा रहा हूँ अभी। चलो ये वाला यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, वहां पे भी यूज़ करेंगे। तो ये सेकंड वाला देखो, पहले मैंने कैसे सॉल्व किया था, स्क्वायरिंग बोथ साइड, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर था, फिर उस पर मल्टीप्लाई किया दोनों बाजू, फिर उस पर कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाया। अभी हम लोग इसको मेथड टू से करेंगे, सेम क्वेश्चन मेथड टू से। तो A B upon B equal to seven upon three है, जो वहां पे किया था। देखो पहले ऑल्टरनेंडो लगाया इसके ऊपर, ये सेवन को यहाँ पे लेके आया, बी को यहाँ पे लेके आया, फिर उसको वैल्यू ले लिया के, फिर ए अपॉन सेवन के साथ के लिया तो ए का वैल्यू आया सेवन के, बी अपॉन थ्री के साथ के लिया तो बी का वैल्यू आया थ्री के। सेम जो फर्स्ट क्वेश्चन में किया था, आंसर यही आने वाला है। तो चलो इसको सॉल्व करते हैं। किसका वैल्यू पूछा है, two A square plus three B square upon two A square minus three B square. तो यहाँ पे लिख देते हैं therefore two A square plus three B square upon two A square minus three B square equal to क्या आ जाएगा, two A square plus three B square upon two A square plus three B square. A के जगह पे क्या आएगा, ए के जगह पे आएगा सेवन के। देखो यहाँ पे स्क्वायर स्क्वायर तो पहले लिख दिया, ए के जगह पे लिख देंगे seven K, seven K and B और बी के जगह पे क्या आएगा थ्री के, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री के और यहाँ पे आ जाएगा थ्री के। करो कैलकुलेट, ये टू ऐसे ही रहेगा, सेवन के स्क्वायर मतलब सेवन का भी स्क्वायर के का भी स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर हो जाएगा फोर्टी नाइन और के का स्क्वायर आएगा के स्क्वायर प्लस थ्री, अंदर देखो यहाँ पे थ्री का स्क्वायर और के का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर आएगा नाइन एंड के का स्क्वायर आएगा के स्क्वायर। नीचे क्या आएगा, नीचे आपको मिलेगा ये टू ऐसे का ऐसा, फिर देखो सेम है सेवन के का स्क्वायर, ये हमने इधर कैलकुलेट किया है तो आएगा आपको फोर्टी नाइन के स्क्वायर और माइनस आना चाहिए यहाँ पे, मैंने गलती से इधर प्लस डाल दिया, दिखा ये माइनस होना चाहिए, इधर माइनस था, तो ये तो सेम है देखो ऊपर नीचे, तो मुझे मिलेगा three into nine k square. करो कैलकुलेट इसको, ये आपको दे देगा two into forty nine ninety eight साथ में के स्क्वायर प्लस यहाँ मिलेगा थ्री नाइन ज़ार ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन के साथ के स्क्वायर। नीचे भी सेम सेम टर्म्स है लेकिन बीच में माइनस साइन है। ओके, अब थोड़ी जगह चाहिए तो इसको नीचे शिफ्ट कर देते हैं। 98 के साथ भी के स्क्वायर, 27 के साथ भी के स्क्वायर, तो दोनों को ऐड करेंगे तो साथ में के स्क्वायर तो आएगा ही। 98 प्लस 27 कितना आएगा, ये किया हुआ है ना हमने, ये आ जाएगा 125। और 98 माइनस 27 कितना आएगा, आ जाएगा 71, लेकिन साथ में के स्क्वायर है तो वो भी आएगा। अब देखो यहाँ पे ये k square one jar k square one jar cut, क्या बचा 125 अपॉन 71, आ गया ना सेम आंसर, है ना इजी। ये इसका ही वैल्यू देखो, इसका वैल्यू आ गया ये, तो इसलिए फाइनल आंसर में देखो लिखिए इसका वैल्यू ये, समझा। देख लो पूरा सोल्यूशन एक बार। ये है अपना मेथड टू, तो मैंने आपको सेम क्वेश्चन दो मेथड से करा दिया अभी, समझा। थर्ड वाला भी कर लेते हैं क्या, यही मेथड से। फोर्थ वाला खाली होमवर्क करो, थर्ड वाला अपन करते हैं। थर्ड में भी ये वाला पार्ट है ना जो यहाँ तक, ये तो सेम आएगा बिकॉज उसमें भी a upon b equal to seven upon three वाला ही। चलो करते हैं थर्ड वाला। थर्ड वाला मैंने आपको ऑलरेडी ये एक मेथड से कराया, डिविडेंडो वाले मेथड से, क्यूबिंग बोथ साइड सब कुछ किया था। Three one six point twenty seven आया था आंसर। अभी ये सेम क्वेश्चन, ये था अपना मेथड वन, आपको दोनों मेथड आना चाहिए। अभी सेम क्वेश्चन को मेथड टू से करेंगे के यूज करके। तो मेथड टू में ये तीन स्टेप तो मैंने ऑलरेडी आपको दो क्वेश्चंस में करा दिए हैं, सेम टू सेम आएंगे बिकॉज यही a upon b equal to seven upon three है। पहले ऑल्टरनेंडो लगाएंगे, के लेंगे, फिर ए का वैल्यू के के टर्म्स में निकालेंगे, बी का वैल्यू भी के में निकालेंगे। इससे क्या फायदा होता है, ए और बी जब सब्स्टिट्यूट करेंगे तो के के कैंसिल हो जाता है। तो जब ये इसका वैल्यू फाइंड करेंगे ना, तो जो इसके पहले आंसर आया था सेम आंसर आने वाला है, ठीक है, जो पहले मेथड से आया था। तो अब इसका वैल्यू निकालना है, क्या है question, a cube minus b cube upon b cube. सिर्फ वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है। क्या है ऊपर, a cube minus b cube upon b cube. A के जगह पे आ जाएगा सेवन के, क्यूब के जगह पे क्यूब, फिर माइनस बी के जगह पे क्या आएगा थ्री के, और यहाँ पे भी बी है देखो थ्री के, और क्यूब के जगह पे क्यूब मत भूलना, ठीक है। अभी जब ये क्यूब अंदर जाएगा तो क्या मिलेगा आपको, आपको मिलेगा सेवन क्यूब के क्यूब माइनस ये भी थ्री क्यूब के क्यूब, दोनों को मिलेगा ना क्यूब। नीचे क्या आ जाएगा, नीचे मिलेगा थ्री क्यूब के क्यूब, ये भी क्यूब जब अंदर जाएगा तो दोनों को मिलेगा। सेवन का क्यूब हमने ऑलरेडी कैलकुलेट किया था, seven seven ज़ार forty nine, forty nine seven ज़ार थ्री फोर्टी थ्री, साथ में के क्यूब है देखो, थ्री क्यूब मतलब three into three into three, three into three nine, nine three ज़ार ट्वेंटी सेवन, नीचे भी थ्री क्यूब है वो हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, साथ में आ जाएगा k cube, k cube k cube, तो माइनस करके भी के क्यूब तो मिलने ही वाला है। थ्री फोर्टी थ्री में से ट्वेंटी सेवन माइनस करेंगे तो आएगा थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटीन, और नीचे ट्वेंटी सेवन के क्यूब ऐसे का ऐसा, के क्यूब वन ज़ार के क्यूब वन ज़ार कट गया। थ्री वन सिक्स और ट्वेंटी सेवन दोनों एक भी टेबल में आते नहीं है, इसलिए कट नहीं होंगे। तो देखो यही आया आंसर, है ना इजी। तो ये मेथड टू से मैंने आपको तीसरा क्वेश्चन भी सॉल्व करा दिया। डन। चलो कर लो कॉपी नोटबुक में, ये भी दोनों मेथड से हर एक क्वेश्चन कॉपी करना है, और इसके बाद वाला जो है फोर्थ वाला वो खुद से करना है सेकंड मेथड से। आएगा आपको फर्स्ट वाले जैसा ही है। ओके, तो आज Practice Set 4.3 के Lecture 1 में मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन के चारों क्वेश्चन दो मेथड से, अलग अलग मेथड से सिखाए, और हम लोगों ने बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज की है आज। वो प्रॉपर्टीज आपको कम से कम पाँच दस बार आपके नोटबुक में लिखनी है। कौन सी प्रॉपर्टी याद है ना? ये वाली property, invertendo, alternendo, componendo, dividendo and componendo dividendo. बहुत ईजी लग रहा है दिखने में, एक बार लिख लो और ईजी हो जाएगा। ठीक है, तो आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। वीडियो पसंद आया तो आपको पता ही है क्या करना है, लाइक करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करना है, क्योंकि आपको ऐसे ही अच्छे वीडियोस आगे मिलते रहेंगे। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही इसका Lecture 2 आए, और इसके कम से कम तीन लेक्चर होने वाले हैं, तो जैसे ही इसका नेक्स्ट लेक्चर अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन आए और आप वो इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और फोर्थ क्वेश्चन अगर आपने सेकेंड मेथड से खुद से किया तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं कि I solve fourth question of first one on my own and I got the correct answer. नहीं आया तो टेंशन मत लो, फर्स्ट का सोल्यूशन देखोगे तो आपको फोर्थ भी आ जाएगा।
और जब भी आप कमेंट्स में ऐसा करते हैं तो मुझे देखकर बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि मुझे पता चलता है कि मैं जो इतनी मेहनत कर रहा हूँ ना आपके लिए इतने वीडियोस बनाने की, वो ऐसे ही वेस्ट नहीं हो रही है। ठीक है, तो आप अपने लिए नहीं मेरे लिए लिख दो कमेंट्स में कि आपने खुद से किया और आपको आया। ठीक है, thank you so much for watching this video.